बॉलेवुड की जानी मानी एक ट्रेस दिशा पटानी भारत वापस आ गई है बतादें कि दिशा विदेश गी थी अपना न्यू एर मनाने जे आ अब वापस आ गी है दिशा फिर से एक बार अपनी तस्वीरों के चलते सुर्खियों में आ गी है दिशा ने साल 2017 में एक मैगाजीन के लिए फोटो शूट कराया था जिसकी तस्वीरें अब सोशल मीडिया पर वायल होगी है आज हम आपको दिशा पटानी के उसी फोटो शूट के बारे में कुछ तस्वीरें दिखाने जा रहे हैं और उनकी बारे में कुछ बातें भी बताने जा रहे हैं यह तो आपको पता ही है कि अक्सर दिशा पटानी अपनी होट तस्वीरों के चलते वे हमेशा ही सोशल मीडिया पर ट्रोल हो ही जाती है सोशल मीडिया में वेह अपनी तस्वीरों के चलते ट्रोल हो ही रहती है बहुत बार ऐसा भी देखा गया है कि उनकी काफी तस्वीरों पर उनके फैंस अजीब से कमेंच भी कर देते हैं बता दें कि दिशा पटानी अपने इस पोटो शूट में काफी गजब की होट और खूबसूरत लग रही है दिशा का यह अंदाज हमेशा से ही उनके फैंस को उनका दीवाना बना ही देता है दिशा सोशल मीडिया पर काफी ही एक्टिव रहती हैं जिसके चलते वे हैं अपने फैंस के लिए सोशल मीडिया पर अपनी खूबसूरत तस्वीरें शेयर करती ही रहती हैं दिशा पटानी को उनकी यह खूबसूरत तस्वीरें काफी ही पसंदाती हैं बॉलेवुड में दिशा पटानी ने अपने फिल्मी क्यारियर की शुरुआत शुशान सिंग राजपूत के साथ फिल्म धोनी दा अन्न टोल्ड स्टोरी से की थी यह फिल्म 2016 में आई थी और इस फिल्म में दिशा के अभिने की बहुत सा रहाना की थी दिशा की 2017 में आई थी कुंगफू योगा उसमें भी उनका एक्टिंग काफी पसंद की गई थी दिशा की आने वाली फिल्म बागी दो की शुटिंग में आज कल वेह बिजी हैं दिशा के साथ इस फिल्म में टाइगर शॉप हैं काफी समय से दोनों के अपेर की बातें चल रही हैं बागी दो फिल्म में टाइगर शॉप का एक बार फिर से शांदार एक्शन दिखने को मिलेगा यह फिल्म इस साल 27 अप्रेल को सिनिमा घरों में आएगी